हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं अतुल सिन्हा आप सभी का welcome, स्वागत, अभिनंदन करता हूं। और nifty और bank nifty के बारे में थोड़ा सा ब्रीफ में समझ लेते हैं। आ, सी जो ऑप्शन की कॉल्स हमने आप सभी को ट्रेड कराई थी फ्राइडे के सेशन में, वो तो ऑलरेडी अगर आप हमारे ग्रुप के मेंबर्स हैं तो एक शानदार रैलीज के साथ सभी टारगेट्स मीट किए। मॉर्निंग में हमने पुट को ट्रेड कराया, इवनिंग में हमने कॉल को ट्रेड कराया एंड बोथ साइड्स टारगेट जो है वो has been achieved, right. So now what will be the next Nifty's level. तो अभी सी यहाँ पर अगर हम nifty की बात करेंगे तो Nifty's में लगभग 17,970 से लेके 18,000 का जो कैप है, that is a very important level. So if the market opens above this level, यानी कि 17,970 या 18,000 के ऊपर अगर गैप अप के साथ खुलता है, then definitely the market will be strong और वहां से और ऊपर के साइड में आपको जाता हुआ दिखाई दे सकता है। This is the 15 minute chart, right. So अभी ये डबल टॉप का फॉर्मेशन हो रहा है लगभग 17,970 के आसपास। अगर डेली चार्ट पे हम लोग आ जाते हैं तो डेली चार्ट में अगर आप लोग देखेंगे, सो here twenty days का जो ईएमए है that is some kind of resistance, और अगर हम बात करें इसकी तो approximately 17,890 approximately will be the immediate resistance based. तो सॉरी I think यहाँ पर पाँच मिनट के चार्ट में चीज़ें अपडेट uh, नहीं हुई थी, जो कि हम लोग एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं चार्ट को। या डेफिनेटली fifteen minute chart open करते हैं, लेट्स eight fifty four. So nine seventy से 18,000। और अभी क्या है, आ, अगर हम बात करें फिलहाल की एट प्रेजेंट लेवल की डेली चार्ट पर तो 17,854 का लेवल है, तो आ, तकरीबन 17,970, तो यहां से लगभग 120 पॉइंट का मूव अभी भी बचता है जहां पर वो रेजिस्टेंस फेस होगा, राइट। वो रेजिस्टेंस कौन सा रहेगा? वो रेजिस्टेंस रहेगा समवेयर अराउंड ये जो कैंडल है, क्योंकि अगर हम इस कैंडल की बात करेंगे इस रेड की, तो ये एक बड़ी ट्रेडिंग रेंज है, बड़ी टीआर है, और अभी जो दोनों कैंडल्स है that are in side bars of within this big red candle, जिसमें कि जो लोअर एंड अपर विक्स है that is a too much high. So फिलहाल के लिए जो मार्केट का टीआर है वो अगर हम देखेंगे तो समवेयर अराउंड 17,350, 340 से लेके 17,970 अप्रोक्सीमेटली है। तो अभी अप्रोच करेगा 970 और 970 के ऊपर अगर गैप अप ओपन होता है that will be the good sign कि भाई बाजार उस टीआर से बाहर आया। And let me show you कि ये रेजिस्टेंस लाइन है, नेक्स्ट लेवल ऑफ रेजिस्टेंस बनेगा आपको, जो कि आपको तकरीबन 18,070 18,100 यानी कि 18,070 से लेके 18,100, that will be the crucial level, वो ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस बनेगा। जो, जो ट्रेंड चेंजेस होंगे, जो रिवर्सल्स आएंगे, स्ट्रेंथ आएगी, वो जो लेवल रहेगा वो रहेगा आपका जो प्रीवियस हाई है ट्रेंड लाइन क्रॉस होने के बाद 18,210 टू 20 के अप्रॉक्सीमेटली। तो ये जो लेवल्स है स्टेप बाय स्टेप लेवल को देखते हुए चलते हैं, बाजार कौन से लेवल पर रुक रहा है, कहां पर जाके बाजार को परेशानी हो रही है निकलने के लिए। तो फिलहाल के लिए अगर हम बात करें तो हम लोग मंडे यानी का, की बात करेंगे तो ये जो सिनेरियो है बाजार का वो कहता है कि सेवनटीन थाउजेंड, आ, नाइन सेवेंटी से लेके सेवनटीन थाउजेंड नाइन सेवेंटी से लेके एटीन थाउजेंड जो ये जो रेंज ये क्रॉस होती है तो फिर बाजार 18,070 से लेके 18,100 पे जाके रेजिस्ट करेगा और वहां तक। सो होपफुली बाजार को इस ट्रेंड लाइन को जाके अप्रोच करना चाहिए। And this is the first time, second time, third time, this will be the fourth time. And mandatorily बाजार को इस अटेम्प्ट में क्रॉस कर देना चाहिए। अगर ये बाजार इस अटेम्प्ट में क्रॉस नहीं करता तो definitely market will go more down और फिर उसके बाद बाजार में एक और आपको दबाव, एक और प्रेशर आपको इन कमिंग डेज में देखने को मिल सकता है। मे बी कुछ काइंड ऑफ न्यूज़ेस, कुछ ट्रिगर्स आ सकते हैं दोबारा से बाजार के अंदर। अब वो देखिए, वो तो खैर वो आपको चीजें चार्ट पर दिखाई देती हैं, that is not big thing कि अगर बाजार 18,100 के आसपास आता है, so on the charts we will say that कि बाजार अगर नीचे आ रहा है तो डेफिनेटली द रेजिस्टेंस बहुत स्ट्रॉन्गर और वहां पर कुछ न्यूज फ्लैश हो जाती है, so that will be kind of trigger, that that's only the trigger news रहेगी वो। और अगर कुछ पॉजिटिव न्यूज आती है then definitely the market will rebound और 18,100 के ऊपर क्रॉस करता हुआ लगभग 18,200, 220 तक अप्रोच मार्केट करेगा, जो कि प्रीवियस हाई है nifty का, और उसको क्रॉस करने के बाद nifty मच मोर स्ट्रॉन्गर हो जाएगा as compare to the past days, right. Okay, so यहां पर there are so many other, uh, other kind of, uh, resistances are also there जो कि हम लोग फोकस कर सकते हैं। You can see that here the kind of, uh, support already broken down and, uh, the market has been crossed this, uh, bottom line support और उसके ऊपर जाके क्लोजिंग कर दिया, that is a very good sign also. So multiple kind of, uh, you know supports resistances को हम लोग, uh, मेजर करते हैं और देखते हैं कि किस लेवल को बाजार ज्यादा आप, uh, you know positively hold कर रहा है और किसको वो इजीली ब्रेक कर रहा है, उसी के बेसिस पर हम लोग कॉल रेज करते हैं। वहीं पर bank nifty की बात करेंगे तो bank nifty में भी डेली चार्ट की बात करूंगा तो गैप अप ओपनिंग हुआ था फ्राइडे को and, uh, you know initially the market went down. देखिए जब भी लोअर विक बनता है that means कि initially generally initially market went down, नीचे की तरफ जाता है, या अपर विक बनता है और उसके बाद लोअर पे अपने क्लोज होता है तो मार्केट अर्ली सेशन में ऊपर गया and then by end of the day market अपने लोअर पे क्लोज हुआ।
सेम काइंड ऑफ थिंग यार कि लोअर विक है बट अपर विक नहीं है, दैट मीन्स कि market went down in the early session, जहां पर हम लोगों ने पुट ट्रेड किया था। मैं आपको दिखा दूं, आपको प्रीमियम ग्रुप में हमने पुट ट्रेड किया था bank nifty का 40,600 का पुट ट्रेड किया था 290 पर, and 420 was the our third target, उसके ऊपर आपको जैकपॉट्स मिल सकते हैं, ठीक है। एंड nifty में जो हमने ट्रेड किया था that was 17,500 का पुट, जो कि 65 के ऊपर था, एक सौ दस रुपए का हमारे टारगेट से। तो अगर मैं इनिशियली आपको दिखाऊंगा 70,500 का पुट जो कि 29 पे बंद हुआ, बट जब हमने कॉल दिया था उसके बाद इस कॉल ने जो अपना हाई टच किया था that was, एक मिनट, 17,500। ये nifty का पुट, nifty का कॉल है जिसमें कि 65 पे बाई था, 110 का टारगेट था, तो लगभग 105 तक अप्रोच किया था, 110 आप मिस्ड कर गया 5 पॉइंट से, बट ओवरऑल 2 टारगेट्स के बाद ऑलमोस्ट 3 टारगेट अचीव हो गए थे। वहीं पर अगर हम bank nifty की बात करते हैं तो bank nifty में अगर मैं आपको शो करूंगा 40,600 की कॉल, तो चार सौ चौरासी रुपए अट्ठावन पैसे का हाई लगाया और हमारे 420 तक के टारगेट, तो यानी कि हमारे तीनों टारगेट अचीव हो गए, ठीक है। तो दोनों कॉल्स हमारी जैकपॉट बन गई और टारगेट्स हमें तीनों मिल गए। आ, nifty में भी सत्रह पाँच सौ की पुट में और bank nifty में 40,600 की पुट के अंदर। उसके बाद जब सेकंड हाफ की बात आती है और बाजार में गिरावट और दबाव हमें बैक टू देखने को मिलता है, तो देखिए यहां से जब बाजार आ, you know ऊपर गया एंड टेन बाजार ने, यहां से मैं आपको दिखाना चाहूंगा 15 मिनट के चार्ट पे हम लोग आ जाते हैं। उसके बाद बाजार ने क्या था, अर्ली सेशन में कुछ ऊपर गया, नीचे गया, फिर ऊपर, और इस तरह यहां पर ये today's chart is this one या Friday chart sorry. So early session में market went down, one push down, two push down and third push में बाजार ऊपर निकल गया, यानी कि one push. And this is a very great setup, you always remember this is a very great setup. The one push down, two push down and third push down, तो वन टू थर्ड, थर्ड अटेम्प्ट में अगर बाजार एक अच्छी क्रॉस कैंडल के साथ क्लोजिंग करता है तो मार्केट में बड़ा पोटेंशियल रैली आपको देखने को मिलता है, ठीक है। तो यहां पर हमने जो भी कॉल्स रेज किया that was Nifty, bank Nifty के अंदर था, जो कि इकतालीस सात सौ का कॉल था एंड 41,700 का जो कॉल था that went up to 308 का। ये हमने फ्री ग्रुप में दिया था और अगर आप हमारे फ्री ग्रुप के मेंबर्स हैं, आपने हमें ज्वाइन किया हुआ है, तो आप हमें डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। डीमैट अकाउंट ओपन करते हैं हमारे साथ अगर जुड़ते हैं और ऑप्शन ट्रेडिंग इनिशिएट करते हैं हमारे साथ, ट्राई करते हैं, definitely will give you some kind of access for the option trading group specially and, uh, uh, some kind of, uh, access to the stock trading group as well, ठीक है। मेंबरशिप भी आप ले सकते हैं हमारे प्रीमियम ग्रुप में, बट uh, यहाँ पर हमने जो कॉल दिया था आप देखेंगे, uh, 41,700, 160 के ऊपर था और तीन सौ आठ रुपए दो सौ पैंसठ के हमारे टारगेट थे, यानी कि सभी टारगेट अचीव हो गए थे। सत्रह आठ सौ का कॉल नाइन्टी रुपीज के ऊपर बाई था, 140 का टारगेट था। सो लेट मी चेक, सत्रह आठ सौ अगर आप देखेंगे 165 का हाई लगाया, हमारे टारगेट थे 140 के, देन ऑल टारगेट्स मीट। तो अर्ली सेशन में फर्स्ट हाफ में हमने दो कॉल ट्रेड कराई, nifty bank nifty, और सेकंड हाफ में हमने फ्री ग्रुप में आ, कॉल ट्रेड कराई nifty bank nifty की। nifty की 17,800, 800 की कॉल और bank nifty की 41,000 की 700 की कॉल, एंड इन बोथ कॉल जो है टारगेट जो है हमारे मीट हो गए, राइट। अच्छा, अब यहां पर एक चीज को आप समझिएगा, थोड़ा सा इसको बात करते हैं। काइंड ऑफ पैटर्न जो बन रहा था, see this was a kind of pattern. यहां पर एक साइडवेज मोमेंटम में था बाजार, लगभग सुबह 11 बजे के बाद से और लमसम पौने दो बजे के आसपास तक, 2 बजे तक आसपास बाजार एक साइडवेज टीआर के अंदर चल रहा था, ट्रेडिंग रेंज के अंदर था, एंड then breakout केम। तो इस ब्रेकआउट पे हमने आपको कॉल दिया था 160 के अबव और आपको जो एसएल था that was 120 approximately का आपका एसएल था। बाजार ने एक बड़ा रैली किया, एक बड़ी ब्रेकआउट कैंडल बनी और बड़ी ब्रेकआउट कैंडल बनने के बाद अगर आप देखेंगे तो यहां पर ये इनसाइड बार बनी और इनसाइड बार बनने के बाद हायर हाई, हायर हाई और हायर हाई, इन तीन कैंडल्स में हालांकि बॉडी पार्ट्स स्मॉलर हैं, बट अगर आप हाइज को नोटिस करेंगे देन हायर हाई, इसमें भी हायर हाई और यह हायर हाई। यहां पर देखिए higher lows, higher lows and higher lows, उसके बाद पुल बैक आया, पुल बैक में lower high and lower low and then jackpot, उसके बाद ब्रेकआउट आया। यहां पर एक तरीके से अगर आप देखेंगे so kind of flag and pennant kind of pattern formation some kind of बन रहा है, ठीक है। तो ये पैटर्न जो होते हैं बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, जो कि आपको नोटिस आउट करने होते हैं। यहाँ पर देखिएगा, और यहाँ ब्रेकआउट आया, रीटेस्ट किया इसी फ्लैग एंड पीनट के बॉटम साइड को रीटेस्ट किया and then went up to. तो ये जो पैटर्न्स है, इन पैटर्न्स को अगर आपने पकड़ लिया, कैसे बाजार चलता है, कैसे मूव करता है, तो राइट टाइम पे आप एंट्री लोगे, परफेक्शन के साथ बैठोगे, प्रॉपर स्टॉप लॉस के साथ बैठोगे। अगर आप देखोगे मैंने 160 पे कॉल दिया, स्टॉप लॉस 120 केवल 40 रुपए का था, but never came back to one to touch the 120, क्योंकि because the call was very good at the right time with the right stop loss और फॉर द राइट टारगेट के लिए। एंड जब टाइमिंग आपकी प्रॉपर होती है, डेफिनेटली आप जो है वो आ, उस डायरेक्शन में बैठते हैं, पेशेंस के साथ बैठते हैं और पैसा अर्न करते हैं, ठीक है। तो ये nifty bank nifty का रहा और आप आई होप कि इन द कमिंग डेज ये जो बड़ी टीआर है, इस टीआर से जब तक बाजार ऊपर या नीचे की तरफ ब्रेकआउट नहीं करेगा, मार्केट का जो नया डायरेक्शन है that will be undecided. So फिलहाल bank nifty के अंदर एक बड़ी ट्रेडिंग रेंज है 39,470 से लेके 42,050 अप्रॉक्सीमेटली, तो एक बड़ी टीआर है। और जब बाजार बयालीस हजार पचास, बयालीस हजार एक सौ को क्रॉस कर जाएगा और उसके ऊपर सस्टेन करेगा, then will go for the more upside. और उसके बाद जो बाजार का जो नेक्स्ट लेवल ऑफ रेजिस्टेंस बनेगा वो लगभग 42,790 से लेकर 42,800 के आसपास नेक्स्ट लेवल ऑफ रेजिस्टेंस बाजार को मिलेगा bank nifty का। और अगर वो लेवल क्रॉस होता है, सस्टेन करता है for the next couple of days के लिए, then definitely will be good for the Indian market, for the bank Nifty as well as the Nifty. तो ये nifty bank nifty का पैटर्न है जिसके बारे में बात किया। अगर आप ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं तो हमारे ग्रुप को ज्वाइन कीजिएगा, At the rate money tree option king, या फिर आप मुझे टेलीग्राम पे मैसेज कीजिएगा seven two one double seven one eight seven six nine पे। आप अगर हमारे साथ जुड़ते हैं, डीमेट अकाउंट ओपन करते हैं लिंक्स के माध्यम से, जो कि आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिलेंगे, या फिर अगर आप Telegram Channel पे आएंगे तो वहां पर भी आपको मिल जाएंगे। तो अगर आप डीमेट अकाउंट्स ओपन करते हैं, हमारे साथ जुड़ते हैं, हमारे लेवल्स के साथ ट्रेड करते हैं, सर आई, आई, I assure you कि ऑप्शंस ट्रेडिंग में अगर आप केवल लेवल्स को फॉलो करेंगे मेरी, आ, यू नो ऑनेस्टी के साथ, तो definitely you will make some huge amount of money. अब मैनी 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 पीपल्स जो कि केवल एक मंथ की मेरे से मेंबरशिप लेते हैं, विद इन कपल ऑफ डेज वो टेन टू फिफ्टीन थाउजेंड बहुत ईजी बना लेते हैं। यानी कि फर्स्ट डे अभी हमारे रिसेंट एक मेंबर ने ज्वाइन किया, वन मंथली मेंबरशिप लिया thirty five thousand, thirty five hundred rupees का, but on a first trading day he earned rupee forty six hundred rupees, यानी कि एक ही दिन के अंदर उन्होंने अपना मेंबरशिप का पैसा रिकवर किया। नेक्स्ट डे फोर्टीन हंड्रेड, देन उसके बाद एट थाउजेंड रुपीज, एंड देन इस तरीके से ये कंटिन्यूएशन चलता रहता है और आप सही तरीके से पैसा भी कमाते हैं। ऑनेस्टी और ट्रस्ट बहुत जरूरी है। अगर आप मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं तो सबसे पहले मुझ पे विश्वास रखिएगा। अगर आप विश्वास रखेंगे तो आप पैसा कमाएंगे, कमाएंगे और सिर्फ कमाएंगे। सो नेक्स्ट वीडियो मुलाकात करता हूं, कुछ अच्छे स्टॉक्स को आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। सो वॉच करते रहिएगा और जुड़े रहिएगा हमारे साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। टेक केयर, नमस्कार, thank you, thank you so much दोस्तों। अगर आप पहली बार चैनल से जुड़े हैं तो चलते चलते ये जरूर कहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे शेयरिंग करते हैं अपने दोस्त के साथ, उनको भी सब्सक्राइब कराएं। और दोस्तों आप कंटिन्यू अपने फीडबैक्स को हमारे साथ शेयर करते रहिएगा, क्वेरीज को शेयर करते रहिएगा। Thank you, thank you so much.